नमस्ते बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं पाठ एक का टॉपिक टैक्सा। बच्चों, टैक्सा एक बहुवचन शब्द है जिसका एक वचन शब्द है टैक्सोन। टैक्सा को हम इस तरह से परिभाषित करते हैं कि टैक्सा विभिन्न स्तरों पर जीवों अथवा जीव समूहों को प्रदर्शित करता है। अब इसको हम कुछ उदाहरणों के द्वारा समझते हैं। जैसे मैं यहाँ कुछ नाम लिख रही हूँ, देखो आप, बिल्ली, गेहूँ, स्तनधारी, एक बीजपत्री और जंतु और पादप। तो यहाँ पर बच्चों ये जितने भी नाम हैं ये हर एक एक संवर्ग को प्रदर्शित कर रहा है और ये वर्ग हमने अपनी पहचान के लिए बनाए हैं। जैसे बिल्ली, बिल्ली एक वर्ग है जो जैसे जैसे ही हम बिल्ली का नाम लेंगे हमारे मस्तिष्क में एक बिल्ली का चित्र बन जाएगा, है ना। जो छोटा सा चार पैर का जानवर है, बाल और खूब सारे उसके बाल हैं, छोटे कान हैं, बड़ी बड़ी आंखें हैं, तो इस तरह से एक जानवर का चित्र हमारे दिमाग में बन जाएगा। तो ये हमने नाम दिए हैं अपनी पहचान के लिए। अब यहाँ पर जैसे अगर हम गेहूं की बात कर रहे हो तो तुरंत हमारे मस्तिष्क में एक पौधे का चित्र बन जाएगा जिसकी बड़ी-बड़ी हरी पत्तियां होंगी। तो गेहूं का नाम लेते ही हमारे मस्तिष्क में कभी भी किसी जानवर का चित्र नहीं आएगा, क्योंकि हम गेहूं को कुछ गुणों के आधार पर पहचानते हैं। इसी तरह से अगर हम स्तनधारी की बात कर रहे हो तो तुरंत हमारे मस्तिष्क में एक चित्र बनेगा कि स्तनधारी की बात हो रही है तो मतलब बहुत सारे बाल वाला कोई ऐसा जंतु होगा जिसके स्तन ग्रंथियां उपस्थित होंगी। तो कहने की बात यह है कि हमने प्रत्येक श्रेणी को अपनी पहचान के लिए बनाया है और वैज्ञानिकों ने इन्हीं श्रेणियों को टैक्सा नाम दिया है। यानी कि यहाँ पर जितने भी नाम ये हमने प्रदर्शित किए हैं ये प्रत्येक एक टैक्सा को प्रदर्शित कर रहे हैं। मतलब बिल्ली भी एक टैक्सा है तो गेहूं भी एक टैक्सा है, जंतु भी एक टैक्सा है तो पादप भी एक टैक्सा को प्रदर्शित कर रहा है। यहाँ पर पादप और जंतु ये टैक्सा कहलाते हैं जगत स्तर पर, जगत या किंगडम, जो कि वर्गीकरण का सबसे ऊपर का उच्चतम स्तर है। इसी तरह से बिल्ली और गेहूं टैक्सा है और ये टैक्सा का स्तर कौन सा है? ये है टैक्सा के प्रजाति स्तर पर, जो कि वर्गीकरण का सबसे निचला स्तर है। तो बच्चों वैज्ञानिक रूप से ये सारे के सारे जंतु या वर्ग जैसे बिल्ली, गेहूं, पादप, स्तनधारी, एक बीजपत्री, ये सारे के सारे टैक्सा हैं, लेकिन इनके सबके स्तर अलग-अलग हैं। जैसे यहाँ पर हमने बात करी कि ये दोनों सबसे उच्चतम स्तर पे हैं तो ये सबसे निम्न स्तर पर है और इन्हीं स्तरों को हम वर्ग के संवर्ग के नाम से जानते हैं। वर्ग की संवर्ग आगे आपके पाठ में पूरा एक टॉपिक आएगा जिसको हम पढ़ेंगे। तो बच्चों ये था टैक्सा के बारे में। तो फाइनली टैक्सा को हम परिभाषित कैसे करेंगे? तो वर्ग के संवर्ग की प्रत्येक इकाई टैक्सा को प्रदर्शित करती है, जो वैज्ञानिकों ने गुणों में समानता और विभिन्नता के आधार पर बनाई है। तो ये इकाइयां हैं, वर्ग की संवर्ग की इकाइयां हैं टैक्सा, और हर इकाई कुछ गुणों या विभिन्नताओं के आधार पर एक इकाई को दूसरी इकाई से अलग करती है। तो बच्चों ये था टैक्सा। आगे के पाठ को हम अगले वीडियो लेसन में पढ़ेंगे।